नमस्कार अगले वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्लावर्स के बारे में मैं यहाँ पर इन फ्लावर्स के आपको डाइग्राम भी दिखाऊंगा और इनकी spelling को किस तरीके से pronounce करते हैं उनको भी मैं सिखाऊंगा तो यहाँ पर बिना देर की हुए अपन सबसे पहले flower की तरफ चलते हैं तो वो है periwinkle इसको किस तरीके से pronounce करते हैं periwinkle तो यहाँ पर इसका diagram देख सकते हैं फिर आता है चमपा तो यहाँ पर इसका भी आप diagram देख सकते हो इसको pronounce करते हैं चमपा और जो तीसरा अपने पास आता है वो है ट्यू लिप यहाँ पर यह दुनिया में सबसे ज़्यादा पसंद करने वाला जो सबसे ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं सबसे अच्छा फ्लावर हैं जो भी बुके आप देते हैं उनमें इसका सबसे ज़्यादा यूज होता है डिफरेंट कलर का यह हो सकता है तो इसको ट्यू लिप बोलते हैं फिर आता है अपने सामने मोगरा तो इसका आप diagram देख सकते हो तो मोगरा इसका diagram आप क्लियरली देख सकते हो किस तरीके से मोगरा दिखता है फिर आता है लोटस लोटस होता है वो अपना नेशनल फ्लावर है तो यहां पर लोटस कहां पर उपता है यह वाटर में यहां पर आप इसको देख सकते हो फिर आता है रोज रोज को अपन गुलाब बोलते हैं और लो जैस्मीन यह देख सकते हो आप जैस्मीन जैस्मीन इसको बोलते हैं इसको चम्मेली का फूल भी बोलते हैं फिर आता है शू फ्लावर शू फ्लावर को अपन हिबिसकस भी बोलते हैं शू फ्लावर को क्या बोलते हैं हिबिसकस भी बोलते हैं इसका डाइग्राम भी आप क्लि तरफ है हुआ साटे पर तर यह तरफ रहता है इसलिए को सन्फ्लावर क्या होता है पैटा इसका जो तो फेस रहता है हमेशा, वो संकी तरफ रहता है, इसलिए इसको संफ्लावर कहते हैं, अब उसके बाद आता है डेफोडिल्स, डेफोडिल भी एक अच्छा फ्लावर होए, इसका भी आप डाइगराम देख सकते हो, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है